आज मैं आपको दसारानी माता की कहानी सुनाना चाहती हूँ दसारानी माता की कहानी से सब की बिगड़ी हुई दसा सुधर जाती है दसारानी की माता की पूजा के लिए जब किसी गाय के पहली बार बचड़ा हो घोडी के यहां पहली बार बच्चा हो किसी मा के यहां पहली बार लड़का हो यानि की पहली बार किसी के यहां लड़का पैदा हो जब तुल्सी के ब्रक्ष में बाल निकले तब दसारानी के गड़ा लेने के लिए अपनी धोटी के छोड में से नो धागा लेना चाहिए दसारानी के गड़ा लेने के लिए नो कच्चे धागा लेना चाहिए और दसमा धागा अपनी शाड़ी का लेना चाहिए दसारानी का गड़ा लेने के लिए नो कच्चे धागे लेना चाहिए और दसमा धागा अपनी शाड़ी का लेना चाहिए और गड़ा को बना कर नौ दिन तक रोज साम को दसारानी की एक कहानी कहना चाहिए दसमें दिन गड़े की पूजा करना चाहिए गड़े की पूजा करने के लिए गोवर से लीपना चाहिए फिर उस पर पटा रखना चाहिए एक नौक वाला आम का पत्ता लेना चाहिए आम का पत्ता ना हो तो पीपल का भी चलेगा उसमें उस गड़े को रखना चाहिए पीपल के पत्ते में दसारानी माता की मूती को चंदन से बनाना चाहिए अक्षत, पुस्प, धूप, दीब, आडी करके सब तरहे से मा की बिधिवत पूजा करनी चाहिए और पूजा करने के बाद कहना चाहिए कि दसा धाउं, दसा मनाउं, दसा कदव, सब कुछ पाउं दस चावल लेकर इस दोहे को दस बार कहना चाहिए दसा धाउं, दसा मनाउं, दसा कदव, सब कुछ पाउं और उसके बाद पूजन करने के बाद मट्टी को गीला करके एक रोटी जैसी बना कर उसमें पूरा पूजन का सामान रखकर उसको बंद करके और एक कुवे या नब्दी में सिराना चाहिए उसके बाद फिर दस में दिल डस पूरी और दस चोटी चोटी गोली बना कर खाना चाहिए खाना उतना ही बनाना चाहिए जो छूटे नहीं अगर बच जाए तो उसको सिर्फ गाय को ही खिलाना चाहिए इस तरह से दसारानी माता की पूजा करने से हर व्यक्त की दसा सुधर जाती है जो कश्ट जीवन में होते हैं वो सारे कश्ट खतम हो जाते हैं इसलिए दसारानी माता की पूजा बड़े विर्विदान से करनी चाहिए